जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग Shrenik लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। Shrenik लिमिटेड एक शानदार पेनी स्टॉक है, लेकिन आने वाले कुछ ही समय बाद यह एक शानदार मल्टीबैगर रिटर्न देने जा रहा है। जी, जो लोग इसके share होल्डर हैं, जिस व्यक्ति के पास इस कंपनी के share हैं, अभी कुछ समय पहले जब इसमें लोअर सर्किट लगा था तो काफ़ी डरे हुए थे, काफ़ी घबरा गए थे। लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके मन से सारे डर, सारे दुख दर्द गायब हो जाएंगे। जी, और जो नए लोग हैं जो इस कंपनी में फ्रेश एंट्री लेना चाहते हैं, उनके लिए अभी एक सुनहरा मौका है, एक शानदार कंपनी है, मौका है आपके लिए। एक सही समय देखकर आप इसमें पोजीशन ले सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आपको हर एक चीज़ समझ में आ जाएगा कि क्या करना है, क्या नहीं करना है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, Shrenik लिमिटेड जो कंपनी है, भारत में कागज़ बनाने वाली कंपनी है। कागज़ और कागज़ के मटेरियल तैयार करती है। आपने इसके कॉपी, कलम और यह पेपर बोर्ड भी बनाती है, ये सब देखे होंगे। बात करें इसके फंडामेंटल्स की तो मार्केट कैप है कंपनी का 205 करोड़ रुपया। जी, 205 करोड़ किसी पेनी स्टॉक का मार्केट कैप होना काफ़ी बड़ी बात है। इस लिहाज से कंपनी ठीक है। share प्राइस है तीन रुपया पैंतीस पैसा और हाई लगा चुका है चार रुपया साठ पैसा। इस कंपनी का share प्राइस अधिकतम चार रुपया साठ पैसा के आसपास तक आया है। यहाँ तक जब इस कंपनी का share प्राइस आया था तो यहाँ लग गया लोअर सर्किट और उसके बाद इसका share प्राइस जाने लगा डाउन। डाउन आया तीन रुपये के आसपास तक। तीन रुपये तक आने के बाद फिर इसमें अप ट्रेंड शुरू हुआ है और जब अप ट्रेंड शुरू हुआ है तो इसका share प्राइस ऊपर जा रहा है और ऊपर आने के बाद तीन रुपया पैंतीस पैसा तक आया है, जो इसके कल का share प्राइस है। लेकिन यह कहना थोड़ा मुश्किल है कि जब share प्राइस ऊपर जा रहा है तो यह अपने हाई को ब्रेक कर देगा एक ही अप ट्रेंड में, क्योंकि अभी जिस तरह से बाजार का माहौल है, मार्केट का मूड समझ में नहीं आ रहा है, कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे आ रहा है, तो इस लिहाज से यह कहना थोड़ा मुश्किल है कि अपने हाई को ब्रेक कर देगा। हो सकता है कि इसका share प्राइस एक बार फिर से डाउन आए और इस बार जब डाउन आएगा तो फिर वहीं तीन रुपये के आसपास तक आएगा, इससे नीचे नहीं जाएगा। लेकिन अगर इस बार डाउन आता है और जब फिर ऊपर जाएगा तब पूरी गारंटी है कि अपने हाई को ब्रेक कर देगा और हाई को ही नहीं ब्रेक करेगा, इससे भी काफ़ी ऊपर जाएगा। मैं आपको इस कंपनी के कुछ अच्छी चीज़ें बताता हूँ, फिर काम की बात करेंगे। देखिए, कंपनी हर साल डिविडेंड देती है। एक पेनी स्टॉक होने के बावजूद हर साल डिविडेंड देना यह काफ़ी बड़ी बात है। और साल 2020 में कंपनी ने 25 पैसा, पिछले पिछली बार कंपनी ने 2020 में ही डिविडेंड दिया था, 25 पैसा प्रति share. अब पेनी स्टॉक है तो यह रुपया में डिविडेंड नहीं देती है, पैसा में ही डिविडेंड देती है। लेकिन आप देखिए 25 पैसा 2020 में दी है, 2019 में यह कंपनी 15 पैसा दी थी, 2018 में 10 पैसा दी थी। मतलब कहने का कि साल दर साल इसका डिविडेंड बढ़ रहा है, भले पैसा में ही बढ़ रहा है लेकिन बढ़ रहा है। तो यह भी एक गुड न्यूज़ की तरह है। बात करें तो कंपनी ने 2020 में अपने share होल्डर्स को बोनस भी दिया था टू इज टू वन के रेशियो में, अर्थात जिसके पास दो share थे उनको तीन share हो गए थे, जिसके पास बीस share थे उसको तीस शेयर्स हो गए थे। ऐसे करके कंपनी ने बोनस भी दिया था। तो आपको अब तक ये समझ में आ गया होगा कि कंपनी फंडामेंटली कितना स्ट्रॉन्ग है। देखिए, फंडामेंटली 2020 के पहले तक कंपनी काफ़ी स्ट्रॉन्ग थी। 2020 में जब से कोरोना आया ना, कोरोना के चलते ये कंपनी को काफ़ी लॉस हुआ। और सिर्फ यही नहीं, काफ़ी सारी कंपनी को लॉस हुआ है कोरोना में। तो कोरोना में जो लॉस हुआ उसके चलते फिलहाल कंपनी दो साल से डिविडेंड नहीं दे रही है, कोई बोनस नहीं दे रही है। लेकिन अब जो इसको लॉस हुआ था वो रिकवर हो रहा है। क्वार्टर थ्री के जो नतीजे आए हैं उसमें हालांकि बेहद अच्छे नहीं आए हैं, लेकिन फिर भी जिस तरह से रिजल्ट आया है क्वार्टर थ्री का, उसमें लग रहा है कि कंपनी का जो लॉस दो साल से कोरोना में हुआ है उस रिकवर हो रहा है। अभी देखिए लॉस क्वार्टर टू के मुकाबले क्वार्टर थ्री में कम हुआ है। अर्निंग पर share भी कंपनी का क्वार्टर टू के मुकाबले बेहतर हुआ है। रेवेन्यू भी जनरेट हुआ है क्वार्टर टू के मुकाबले क्वार्टर थ्री में ठीक ठाक। तो यहाँ तक आपको बातें समझ में आ गई। और कुछ अच्छी चीज़ें इस कंपनी के बारे में बताऊँ तो आप देखेंगे कि कंपनी में अगर holding pattern की बात करें तो promoters के पास 46% की हिस्सेदारी है। जी, एक ऐसा पेनी स्टॉक जिसमें जिसका मार्केट कैप 205 करोड़ है, जो साल दर साल डिविडेंड देती है, उसके बावजूद इसमें promoters की होल्डिंग 46% है, यह कोई कम बात नहीं है। public के पास देखेंगे तो 42% और अदर्स के पास जिसमें F I I D I I वगैरह आते हैं, उनके पास 12% की हिस्सेदारी है। अब काम की ओरिजिनल बात कर लेते हैं कि आगे इस कंपनी में क्या हो सकता है, आपको क्या करना चाहिए। देखिए, आप पहले कंपनी का बिजनेस मॉडल देखिए, आपको क्या लगता है कि आने वाले दो चार पाँच दस साल तक इस यह जो कंपनी काम करती है इसके प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ने वाली है या कम होने वाली है। अगर आपको लगता है कि नहीं, आने वाले पंद्रह बीस सालों तक कॉपी कलम जो इसके और प्रोडक्ट हैं वो बिकेंगे, उसकी डिमांड बढ़ेगी, तो बेशक आप इस कंपनी के share को बाई कीजिए, अगर है तो होल्ड कीजिए। क्योंकि अगर आप मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से पूछेगा तो मुझे ऐसा लगता है कि कंपनी की दिशा और दशा दोनों बदलने जा रही है, क्योंकि मैंने इसके प्रीवियस डेटा को देखा है, पास्ट में कैसे कंपनी काम करती थी, कितना ग्रो की है पास्ट में, और अब जो क्वार्टर थ्री के नतीजे आए हैं और जो फ्यूचरिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू से मुझे लग रहा है कि कंपनी फ्यूचर में काफ़ी ग्रो करने वाली है, इसके फंडामेंटल और स्ट्रॉन्ग होने वाले हैं। तो मैं पर्सनली इस कंपनी में बढ़िया निवेश किए हुआ हूँ और इसमें लंबे समय तक अपनी पोजीशन बना के रखूँगा। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, बातें समझ में आ गई होंगी मैं जो बताना चाह रहा था। अगर मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए, मैं उसका रिप्लाई दूंगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।